सागजले की रहतगर थाना अंतगत कॉर्जवा गाउं से किसान के साथ अन्याय का एक और मामला सामने आया है जहां जमीन के लालच में गाउं के दवंगो द्वारा कुछ किसानों की साल भर की मेहनत में ना केवल आग लगा दी गई बलकि इसके तुरंद बात उस जली हुई जमीन पर कबजा भी कल लिया गया इस मामले में पीडित पाक्ष ने पुलिस दिक्षक को ग्यापन की माध्यम से शिकायद की है पीडित रामकृषन की माने तो कौर्जा निवासी सेलूठा खुद्वारा गाउं की लोगों को जबरन ही आई दिक परिशान किया जाता है इसी तारितम में भिगत दिनों सेलूठा खुद्वारा बारगा में जमीन हरपने के रादे से आग लगा दी गई जिससे खेत में बनी जोपड़ी और खेतों में लगी मूं की फसल जलकर खाग हो गई किसान के अनुसार इस फसल की और सत कीमत लगभग तीन से चाल लाख रुपए बताई जा रही है साथी साथ दबंगो द्वारत जमीन के अस्मी मालकों को खेत पर जाने से रोका भी जा रहा है और ये धमकी भी दी जा रही है कि यदी जमीन पर कदम रखा तो जान से मार दिये जाओगे इस आगज़नी की घटना में लगभग 40 बोरे मूं की फसल जलकर खाख हो गई जिसमें लगभग 3 लाख रुपए का नुकसान बुआ है पुले ज्वारेस मामले में दोनों पक्षों पर मुकदमा दर्ज किया गया है और मामले की जाँ शुरू कर दी गई है व्यूरो रपोर्ट सागर खवर 24 किसे नहीं है कि थाकर खाले के रहते है अनुआ है कि जमीन में आ गागा है तो आगी लगा देंगे तो आगी लगा देंगे तुमसब को लिगभग कितना नुकसान अनुक्षान किया आपका तो लगबग एक हसाब से लगा जाए तो बीस बुरा हमारी निकलती तो बीस निकलती। अब बोले के हो गए आपकी एफाइयार अच्छा और वो सन्वान ठाकूर गई रपोट कर वे तो उनकी लिख ली कि उनने पैसे भर दी आपकी भी रोध मोने रपोर्ट लिख ली लेकिन आप लखाने गए तो नहीं लिखी और भी घरान के बोल भी रहते हम आपको जिंदा ज अब भूले हम जाएंगे मलब पहुचाएंगे आपकी रिपोर्ट तो कारवाई करेंगे बस अगर यहां से भी कारवाई नहीं हो दी तो क्या कादम होगा अब तो अब लोग जाने अब अपने तो दे दिया बेदन